आप सबको नमस्कार, जयभीम दोस्तों, कैसे हो? मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि हमें अंडे की सब्जी बनाना है तो किस प्रकार हमें तैयारी करना होता है। तो प्याज वगैरह, अदरक, टमाटर, लहसुन वगैरह ये सारे मसाले मैंने इकट्ठे एक साथ में तैयार कर लिए हैं और उसके बाद में हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो सबसे पहले तो हमें अंडे उबालने के लिए रखना है। तो ये हमने कुकर में पानी डाल दिया है और जितने भी हमें अंडे की सब्जी बनाना है तो हम सारे अंडे कुकर में डाल देंगे। और कुकर में डालने के बाद में इसमें एक चम्मच हम लोग नमक डालेंगे। नमक डालने से ये होता है कि हमारे जो अंडे के छिलके होते हैं बहुत क्रंची हो जाते हैं, ताकि हम जब छिलके निकालते हैं तो बहुत आसानी से वो छिलके हमारे निकल जाते हैं। तो ये हम लोग कुकर बंद करके दस मिनट के लिए गैस पर चढ़ा देंगे और दो सीटी हो जाएगी। उसके बाद में हमारे अंडे उबल जाएंगे और उबलने के बाद में हम लोग इसको देखते हैं कि छिलके किस प्रकार से हमारे इतने आसानी से निकल रहे हैं, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला हुआ था। तो ये नमक डालने के बाद में देखो दोस्तों ये छिलके कितने आसानी से निकल रहे हैं हमारे। और ये देखो ये पूरे हाथ लगाते ही मतलब इतने क्रंची हो जाते हैं नमक डालने से कि बहुत जल्दी छिलके हमारे आसानी से निकल जाते हैं। ये देखो मैं एक ही हाथ से छिलके निकाल रही हूँ और कितने आसानी से ये छिलके हमारे निकल गए हैं। तो ये इस प्रकार से हम लोग ने ना सारे अंडों के छिलके निकाल लिए हैं। और निकालने के बाद में फिर हम लोग देखते हैं कि इसमें हमें क्या करना है। तो सबसे पहले हमें ये माचिस है और माचिस की एक लकड़ी लेंगे और लकड़ी के माध्यम से ना हम लोग इसमें थोड़े से गड्ढे कर देंगे। गड्ढे करने से क्या होगा कि जब हम लोग अंडे को तलेंगे ना तो वो फूटते नहीं हैं, वरना फूटने का बहुत डर रहता है और हमारे ऊपर भी उछलने का डर रहता है। इसलिए हम लोग सारे अंडे में दो दो चार चार गड्ढे कर देंगे ताकि हमारे अंडे फूट न पाए। इसलिए तो दोस्तों ये देखो मैंने तेल गरम करने रख दिया है कढ़ाई में और इसके बाद में हम लोग एक एक करके अंडे सारे अंडे को डाल देंगे और डालने के बाद में ना हम लोग इसमें तल लेंगे। तो ये इस प्रकार से हम लोग अंडे को तल लेंगे और तलने से क्या होता है, इसका टेस्ट एक अच्छा भी लगता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा इस प्रकार के अंडे की सब्जी अगर हम लोग बनाते हैं तो। तो ये दोस्तों देखो ये पूरे अंडे मेरे तल चुके हैं और तलने के बाद में ना हम लोग इसको पूरे निकाल लेंगे। देखो कितने अच्छे थोड़ा सा लाल हो जाते हैं ना तो वो बहुत अच्छे लगते हैं अंडे, क्योंकि सब्जी का कलर ही चेंज हो जाता है अंडे की तलने से। तो ये देखो मेरे अंडे पूरे तल चुके हैं। और उसके बाद में हम लोग ने ये देखो ये हमारी कस्तूरी मेथी, मतलब मसाले बहुत सिंपल है, इसमें मैंने गरम मसाला वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, सिंपल मसाले से ही मैं सब्जी बना रही हूँ। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना दोस्तों, क्योंकि सिंपल मसाले अगर हम लोग डालकर अगर बनाते हैं ना तो सब्जी भी बहुत अच्छी लगती है। और हमें जो प्रॉब्लम अगर होती है जैसे मिर्ची वगैरह की या मसाले वगैरह की, तो ये सारी प्रॉब्लम नहीं हो पाती है हमको। इसलिए मैं थोड़ा खड़े मसाले न डालकर अपने सिंपल मसालों से ही सब्जी बना रही हूँ और बहुत अच्छी लगती है। क्योंकि सबके यहाँ मसाले तो होते नहीं हैं, लेकिन अगर कभी अगर हमको अगर वे कोई विशेष अगर सब्जी बनाना रहता है तो हम लोग खड़े मसाले का यूज करते हैं। लेकिन हम लोग खड़े मसाले यूज नहीं करेंगे इसमें, सिंपल तरीके से ही हमारे घर में जो सिंपल मसाला होता है जैसे अदरक, धनिया, मिर्ची, बस उसी से मैं बना रही हूँ। बस इसमें एक विशेष जैसे अपनी कस्तूरी मेथी है, उससे भी हमारा टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ जाता है। तो देखो दोस्तों, ये मैंने जो प्याज छीले थे और उसका पूरा पेस्ट मैंने बना लिया है। और अदरक और लहसुन भी जो छील कर रखे थे मैंने आपको दिखाए थे मसाले में, तो इसका भी पेस्ट मेरा पूरा तैयार हो चुका है। तो इस प्रकार से जैसे मैंने कस्तूरी मेथी और जीरा डालने के बाद में प्याज वगैरह डाल दिया है। और प्याज वगैरह डालने के बाद में ये देखो ये पूरे प्याज हमारे पक रहे हैं। और पकने के बाद में ये सारे मसाले इकट्ठे मैंने कर लिया है, अदरक, लहसुन, हल्दी, मिर्ची, धनिया, ये सारा इकट्ठा करके पानी के साथ में मैंने इसमें डाल दिया है। और उसके बाद में देखते हैं हम लोग कि ये मसाले की जो ग्रेवी होती है ना, वो कितनी अच्छी दिखती है। ये देखो हमारा पूरा मसाला तैयार हो रहा है और बस मसाला तैयार हो ही चुका है। जैसे कि ये थोड़ा लाल कलर आ गया है इसका। और जैसे जैसे ही हम लोग घुमाते रहते हैं ये इस प्रकार से हमारा कलर आ जाता है। और एकदम मीडियम आंच पर ही पका रही हूँ मैं, तेज़ आंच पे अगर हम लोग पकाते हैं तो मसाला बहुत जल्दी जल जाता है। तो इस प्रकार से मसाला तैयार होने के बाद में हमें जितनी भी ग्रेवी चाहिए उस प्रकार हम लोग पानी डाल देते हैं। और ये देखो मेरे पूरे मसाले के साथ में पूरी सब्जी उबल रही है। और ये देखो मैंने अंडे भी डाल दिए हैं। और अंडे डालने के बाद में बस हमारी सब्जी तैयार हो चुकी है। बस अब हमें इसमें थोड़ा धनिया पत्ती डालने के बाद में हम लोग इसको आ, मसा हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आप लोगों को ये सब्जी अपनी देसी अंडे की कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.